अर्फ संक्यक मंत्री जनाब मुक्तार अब्बाज नक्रीब मुंबई पहुचे जहां उन्होंने हज हाउट हौल का फिता काट कर उठाटन किया साथ ही मुंबई ही नहीं महाराज के कोने कोने से आये अर्फ संक्यक समझाय के लिए लोगों ने दूसरी बार मंत्री बनने पर फूल देकर स्वाधत किया गौतलब है कि मुक्तार अबाज नक्री ने अपने फाजर में मुंबई हज हाउस के रूप टॉप पर लगे सबसे उचे राज वर्चका जिडर किया बिना किसी रोक टोक के पहुँचे इस संक्ल्प के साथ मोधी जी की सरकार काम कर रही है इंपावर्मेंट विदाउट अपीजमेंट डिवलप्मेंट विदाउट एनी डिस्क्रिमनेशन इस संक्ल्प के साथ हम आगे पढ़ रहे हैं और आने वाले दिनों में पिछले पांच सालों में हमने समाज के सभी वर्गोफ के आखों में खुशी जिन्दगी में खुशाली आए इस काम के लिए काम किया है और आने वाले पांच सालों में हम इसको और आगे बढ़ाएंगे इस बार जो है वो इस देश के इतिहास में सबसे ज़्यादा हिंदूस्तान का मुसल्मान दो लाग हज यात्री हिंदूस्टानी हज यात्री हज यात्रा पर जा रहा है जिसमें विड़ा लगवर 48% महिलाये हैं और 23 बगैर महरम महिलाये भी जा रही है 21 इंबार्केशन पॉइंट से इस बार हज यात्रा हो रही है और उसमें कई बड़े राज जैसे हैं जिसमें कि बगएर किसी वेटिंग लिस्ट के सभी हज यात्री हज यात्रा पर जाएगी साथी हमने पिछले पांच सालों में पिछले एक दियर साल में ही जो हज सबसीडी का छलता उसको इमानदारी के बल से खत्म किया है और आज जो है वो दो लाक हिंदुस्तान का हज यात्री मुसेल było हज यात्रा पर जा रहा है तो बगएर किसी हज सबसीडी के जा रहा है और उस पर किसी भी तरह का गेर जरूरी बोज नहीं पढ़ने दिया गया है हमारी कोशिश होगी कि सोशो एकनामी केजूकेशनल इंपावर्मेंट और अफलिफमेंट के लिए समाज के सभी वर्गों के साथ बराबरी से अलब संक्यक समाज की भी हिस्सेदारी भागीदारी हो